हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? आई होप आप सब बढ़िया होंगे। तो आज फिर मैं लेकर आई हूँ आपके लिए नई kitchen tips एंड आइडियाज़। तो वीडियो के एंड तक बने रहिएगा, वीडियो को थोड़ा सा भी स्किप मत कीजिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पर लिया है फ्रेंड्स मैंने आलू। तो आप कोई सा भी आलू ले सकते हैं, जो जड़ निकल जाती है आलू की वो भी ले सकते हैं। और अब क्या करेंगे, हम इसके ऊपर लगाएंगे सेफ्टी पिन। तो देखिए जिस तरीके से मैं लगा रही हूँ ना, आपको ऐसे ही खोल खोल के आलू के ऊपर यहाँ पर सेफ्टी पिन लगा लेने। तो यहाँ पर मैंने आधा ही आलू यूज़ किया है, इसी तरीके से आपको भी आधा ही आलू लेना है। और अब इसके ऊपर लगाएंगे हम नेल पेंट। तो कई बार क्या होता है कि फ्रेंड्स हमें अपनी साड़ी की मैचिंग की ने जो है सेफ्टी पिन चाहिए होती है। तो आपको क्या करना है, उसके ऊपर इस तरीके से मैचिंग का नेल पेंट लगा लीजिए। लेकिन जब हम इसको इस तरीके से लगाते हैं ना, तो कई बार हमारे हाथ पे ही ये जो नेल पेंट है वो लग जाता है। और इसको सुखाने के लिए जब हम इसको फ़र्श पर रख देते हैं तो फ़र्श भी ख़राब हो जाता है और नेल पेंट चिपक जाता है। तो इस तरीके से आप आलू के ऊपर आसानी से सेफ्टी पिन को खड़ा करके इस तरीके से आप इसके ऊपर नेल पेंट लगा सकते हैं, मैचिंग की सेफ्टी पिन बना सकते हैं अपने कपड़ों की। और ये इससे है ना, ना तो ये आपके हाथों पे लगेगी, ना ही फर्श पे लगेगी और आसानी से सूख भी जाएगी। तो इस तरीके से आप इसको यूज़ कर सकते हैं। तो कैसा लगा आइडिया? अच्छा लगा है तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिएगा। तो चलते हैं नेक्स्ट टिप पर। तो कई बार क्या होता है, माचिस का हम जब यूज़ करते हैं ना, तो गीले kitchen में गीले हाथ होते हैं और इस तरीके से ये जो माचिस होती है ना, इसके मसाले के ऊपर गीले हाथ लग जाते हैं, जिससे कि ये मसाला सारा ख़राब हो जाता है और हमारी माचिस भी ख़राब हो जाती है। तो माचिस के रिलेटेड एक मैंने वीडियो और डाल रखी है अपने चैनल पर, वो भी आप जाकर देख सकते हैं। तो ये देखिए मैंने एक खाली डिब्बी भी पीछे रख रखी है, जब यूज़ करती हूँ तो ये माचिस को मैं इधर उधर नहीं फेंकती, नीचे ही इसमें रख देती हूँ। तो आपको क्या करना है, आपको लेना है इस तरीके से देखिए बिंदी। तो ये कलरफुल बिंदी ले लीजिए और ना माचिस के डिब्बे के ऊपर देखिए, जैसे कि यहाँ पर इस साइड ये मसाला लगा हुआ है, तो मैं यहाँ पर यहाँ पर ये जो है बिंदी लगा दूँगी। देखिए पीछे के साइड जहाँ पे मसाला माचिस के तिल्ली पे नहीं लगा हुआ है, इसी तरीके से नीचे भी लगा दूँगी, जिससे कि पता रहे कि किस डिब्बी के अंदर माचिस है और किस डिब्बी के अंदर माचिस नहीं है। तो इससे आसानी से मैं अपनी जो माचिस है उसको जो है सेव करके रख सकती हूँ और ये मेरी माचिस कई जो है ख़राब भी नहीं होगी। तो ये एक बार इस तरीके से इसको यूज़ करके देख लीजिए। तो नेक्स्ट टिप में देखिए फ्रेंड्स, जो गुड़ है हम लेकर आते हैं तो हम जो है गुड़ को ऐसे ही कंटेनर में रख देते हैं, जिससे कि इसके अंदर कई बार फंगस लग जाती है और चींटियाँ भी इसके अंदर लग जाती है और हमारा गुड़ ख़राब हो जाता है। तो आपको क्या करना है, आपको लेना है फॉइल पेपर और अपने गुड़ को ना फॉइल पेपर के अंदर अच्छे से रैप कर देना है, जिस तरीके से मैं कर रही हूँ।
तो फ्रेंड देखिए, कई चीज़ें ऐसी होती है जिनको हमें बहुत ज़्यादा ध्यान से रखना पड़ता है। अगर हम केयर नहीं करते तो वो चीज़ें हमारी ख़राब हो जाती है और हमारे पैसे भी बेकार चले जाते हैं। तो आपको इस तरीके से अपने गुड़ को सेव करके रख देना है। और देखिए यहाँ पर फॉइल पेपर लगा दिया। अब इसके बाद आपको लेना है एयर टाइट कोई भी कंटेनर। तो देखिए अगर वो गीला है ना तो सबसे पहले आप उसको बिल्कुल सुखा लीजिए, उसमें बिल्कुल भी नमी नहीं होनी चाहिए, पानी बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। और उसके अंदर आपको रख देना है अपना गुड़ और इसको अच्छे से बॉक्स को ना अपने कंटेनर को बंद करके रख देना है। आपका गुड़ कई दिनों तक बिल्कुल सेफ रहेगा, ना फंगस लगेंगे ना ही चींटियाँ लगेंगी। अब नेक्स्ट टिप में देखिए फ्रेंड्स, जब कभी भी हम इस तरीके की जो लिपस्टिक होती है ना वो लगा कर जाते हैं तो हमारी लिपस्टिक कई है ना कुछ ही मिनटों के अंदर होठों से हट जाती है और जो है देखने में अच्छा भी नहीं लगता फेस। तो इसके ऐसे इस टाइप की जो लिपस्टिक है उसको कैसे आप लॉन्ग टाइम तक रखें स्टे, तो आपको क्या करना है, देखिए आपको लेना है टेलकम पाउडर। आपको लिपस्टिक को लगा देना है और फिर टेलकम पाउडर उसके ऊपर अच्छे से लगा देना है। तो देखिए यहाँ पर जैसे मैं लगा रही हूँ ना, आपको इस तरीके से हल्का हल्का सा हाथों से अपने होठों के ऊपर भी टेलकम पाउडर को लगा लेना है लिपस्टिक लगाने के बाद, और फिर जितना भी टेलकम पाउडर है उसको हटा लेना है बिल्कुल साफ। तो यहाँ पर टेलकम पाउडर को साफ़ करने के बाद आपको फिर एक काम और करना है। देखिए ये मैंने लगा दिया है और ये लिपस्टिक अब बिल्कुल भी हट नहीं रही है। इसके बाद इसके ऊपर दोबारा से आपको लिपस्टिक लगा लेनी है। इससे आपकी लिपस्टिक बहुत लॉन्ग टाइम तक स्टे रहेगी, बिल्कुल भी रिमूव नहीं होगी आपके होठों से। तो इस तरीके से आपको लगा लेनी है। तो एक बार ये हैक यूज़ करके देखिएगा और कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपको ये यूज़फुल लगा या नहीं लगा। अगर अच्छा लगी है टिप तो लाइक भी ज़रूर कीजिएगा। तो चलते हैं नेक्स्ट टिप पर। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, आपको पता ही है प्याज और हमारी जो है बहुत ज़्यादा महंगी हो गई है और इसके अंदर इसको जब हम लेकर आते हैं तो प्याज और एक आलू इतने में जो होते हैं हम किलो के भाव में इनको लेकर आते हैं, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा ये इनका टाइम नहीं पता होता कब ज़्यादा ये महंगी हो जाए। और लाने के बाद है ना कुछ दिनों के बाद ही इनकी जो जड़ हो ना इसके अंदर से हम हरी घास सी उगनी शुरू हो जाती है प्याज के अंदर। तो आपको क्या करना है, देखिए आपको प्याज को ना पीछे की जो जड़ है ना इसको हल्का हल्का सा काट कर रख देना है, क्योंकि ये जड़ से ही इसके अंदर जब नमी होती है ना उसकी वजह से ही प्याज के अंदर हरी जो घास है वो उगनी शुरू हो जाती है और फिर वो जो है यूज़ के लायक भी नहीं रहती प्याज, फिर हमें फेंकनी पड़ती है। तो आपको इस तरीके से इसकी जड़ को हल्का सा काट लेना, ज़्यादा नहीं काटना है गहराई में। और एक काम और करना, साथ साथ आपको लेना है कोई भी न्यूज़पेपर या कागज़ और इस तरीके से प्याज के अंदर इसको है ना छोटे छोटे इसके कागज़ के पीस करके इसके अंदर रख देने हैं। इससे क्या होगा कि हमारी जो प्याज है अगर उसमें थोड़ी सी भी नमी होगी तो वो कागज़ हमारा जो है इसकी नमी को सोख लेगा और हमारी प्याज के अंदर जो है हरी घास नहीं उगेगी और कई दिनों तक सेफ़ रहेगी। तो फ्रेंड्स देखिए नेक्स्ट टिप में कई बार क्या होता है कि जब हम सब्ज़ी मार्केट से लेकर आते हैं ना तो सब्ज़ी वाले इतना ज़्यादा इसके अंदर ये गांठ इतनी ज़ोर से लगा देते हैं कि ये खुल नहीं पाती है। तो इसको कैसे खोले तो आपको देखिए हल्का हल्का सा इसके अंदर है ना बल देना है। जो भी गांठ लगी हुई है ना उसके अंदर हल्का सा बल दोगे तो ये देखिए इस तरीके से आसानी से हॉल में से निकल जाएगी और आपकी जो ये नोट लगी है या गांठ लगी हुई है तो ये आसानी से खुल जाएगी। तो एक बार मैं आपको और करके दिखा देती हूँ कि जैसे सब आप ये लेकर आए हो सब्ज़ी और इसके अंदर लगी हुई है तो आपको हल्का सा इसको बल देते हुए जाना है और अंदर से है ना इसको निकाल लेना है, जैसे मैं निकाल रही हूँ तो आसानी से खुल जाएगी। तो इस तरीके से आप आसानी से घर पर खोल सकते हैं। तो नेक्स्ट टिप में देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर लिया मैंने ये चाय छन्नी। तो ये प्लास्टिक की चाय छन्नी है, तो जब इसको यूज़ कर लेते हैं ना तो इस तरीके से ये बेकार हो जाती है और हम इसको बेकार समझ कर फेंक देते हैं। तो आज इसको यूज़ करेंगे। और यहाँ पे लिया मैंने ये फोम, तो ये घर में मेरे पास रखा हुआ था, आपके पास अगर नहीं है तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर इस तरीके से हमारे पास ये बचे हुए साबुन के टुकड़े भी हैं जिन्हें हम ऐसे ही बेकार समझ कर फेंक देते हैं। तो आपको इनको लेना है और ये जो फोम है ना इसके ऊपर मैं डाल रही हूँ शैम्पू। तो फ्रेंड्स देखिए बहुत बढ़िया टिप है, एक बार यूज़ करके देखिएगा, आपके काफ़ी ज़्यादा पैसे बचने वाले हैं। तो यहाँ पर इन दोनों को लेना है और इस तरीके से आपको ये जो पॉलीथीन आती है ना जिसमें वेजिटेबल्स लेकर आते हैं, आपको ये पतली वाली ही लेनी है और इस तरीके से इसको बनाकर पीछे से हम इसके गांठ लगा देंगे। तो फ्रेंड्स आज की कौन सी टिप आपको अच्छी लगी प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और जो है वीडियो अच्छा लगी हो थोड़ी सी भी तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर भी कीजिएगा। और मुझे ज़रूर बताइएगा कि आप मेरी वीडियो कहाँ से देख रहे हैं ताकि मुझे मोटिवेशन मिलता रहे, क्योंकि आपका सपोर्ट ही मुझे मोटिवेट करता है। तो देखिए इस तरीके से मैंने कर लिया है। आप आपको लेनी है सेफ्टी पिन, हल्के हल्के से हाथ से ना इसके अंदर होल करने, ज़्यादा बड़े होल नहीं करने हैं, बस हल्का हल्का सा ही होल करना है सेफ्टी पिन से। और इसके बाद इसको कैसे यूज़ करेंगे चलिए अब यहाँ हम बताते हैं। तो यहाँ पर देखिए ये बाथरूम का जो है टॉयलेट का ये पानी टैंक है, इसके अंदर हम इसको डाल देंगे। तो यहाँ पर इसके अंदर इस तरीके से इसको मैं यहाँ पर लगा दूँगी, जो इसका पाइप है ना इसके अंदर अच्छे से सेट करके लगा देंगे। तो चलिए इससे काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है हमें। तो यहाँ पर देखिए इस तरीके से सेट कर दिया है। तो फ्रेंड्स कई बार क्या होता है कि बाथरूम सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाता है और बच्चों के साथ तो सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाता है। तो आपको इस तरीके से बनाकर इसके अंदर डाल देना है। इससे आपके बाथरूम के अंदर एक तो स्मेल रहेगी और आपका बाथरूम बिल्कुल क्लीन और फ्रेश रहेगा। और जो शैम्पू डाला ना उसकी स्मेल से आपके बाथरूम के अंदर अच्छी सी फ्रिक्वेंसी भी रहेगी, स्मेल गंदी स्मेल जो आती है वो बिल्कुल नहीं आएगी। तो ये देखिए इस तरीके से आप फ्लैश करोगे ना तो वो सारे का सारे शैम्पू का झाग साबुन वो साथ में आता रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.